आज जिस पोएम को हम लोग डिस्कस करेंगे उस पोएम का नाम है I saw a new world by William Brighty. इस पोएम में पोइट एक बच्चे का पर्सोना लेकर ये पोएम को लिखे हैं। बच्चे का पर्सोना लेकर लिखना मतलब कि पोएट अपने आप को बच्चा समझना, अपने आप को बच्चा समझता है और फिर ये पोएम लिखा अपना थॉट। और इस पोएम में उस बच्चे का थॉट ये है कि दुनिया अगर सब, दुनिया में अगर सब कुछ सेम हो जाए, हर कोई एक जैसा दिखे तो दुनिया कैसा होगा। तो आइए देखते हैं हम लोग इस पोएम को पढ़कर कि क्या इस बच्चे को पसंद है दुनिया में जब सब कोई एक जैसा हो जाए तो। I saw a new world in my dream where all the folks alike did seem. There was no child, there was no mother, there was no change, there was no other. Nobody laughed, nobody wept, none grew weary and so none slept. चलिए अब स्ट्रेंजर वाइज समझते हैं। I saw a new world in my dream, मैंने एक नई दुनिया देखी अपने सपने में। Where all the folks alike did seem, जहाँ पे हर लोग एक जैसा दिखते थे। देयर वॉज नो चाइल्ड, वहाँ पर कोई बच्चे नहीं थे। देयर वॉज नो मदर, वहाँ पर कोई माँ नहीं थी। देयर वॉज नो चेंज, और कुछ भी नहीं बदला था। देयर वॉज नो अदर, और कोई भी अलग नहीं था, जो भी था सब एक जैसा दिख रहा था। नोबडी लाफ्ड, नोबडी वेप्ट, ना कोई हंसता था ना कोई रोता था। None grew weary and so none slept, और कोई भी नहीं थकता था और इसीलिए वहाँ इस दुनिया में कोई नहीं सोता था। क्लियर है आपका स्ट्रेंजा वन? आई होप आपको हर एक वर्ड समझ में आ गई होगी। चलिए अब सेकेंड स्ट्रेंजा देखते हैं। I longed to hear the time clock strike in the world where the people were all alike. I longed for change whatever came after. I longed for crying, I longed for laughter. At last I heard the time clock boom and wake from my dream in my little room. इस सेकेंड स्ट्रेंजा में ये बच्ची चाह रही है कि I longed to hear the time clock strike. यहाँ पे लॉन्ग्ड का मतलब है किसी चीज़ को चाहना, किसी वस्तु को बहुत चाहा होना किसी वस्तु का। तो यहाँ पे चाह रही है वो कि I longed to hear the time clock strike, इसे इस बच्ची को घड़ी के टिक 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 सुनना है। In the world where the people were all alike, इस दुनिया में जहाँ हर कोई एक जैसा दिख रहा है, इस दुनिया में इस बच्ची को क्लॉक का स्ट्राइक सुनना है। I longed for change whatever came after, और उस बच्ची को बदलाव देखना है जहाँ पे हर बाद में कुछ ना कुछ हो। I longed for crying, I longed for laughter, और इस बच्ची को रोना भी है और इस बच्ची को हंसना भी है। At last I heard the time clock boom, और फिर लास्ट में टाइम क्लॉक टिक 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 अलार्म बजा। And wake woke from my dream in my little room, और फिर मैं अपने सपने से जग गई।
अब आइए इस लास्ट स्ट्रेंजा में देखते हैं कि इस बच्चे का जब नींद खुला तो इस बच्चे को वो पुरानी दुनिया पसंद आई या नहीं जहाँ पे हर कोई एक जैसा दिखता था। With a smile on her lips her mother was nigh. Nigh का मतलब होता है नियर, पास में। And I heard the baby crow and cry and I thought to myself how nice it is for me to live in a world like this where things can happen and clock can strike and none of the people are made alike. With a smile on her lips my mother was nigh. तो माँ स्माइल करके जब घड़ी का अलार्म बजा तो जो उस बच्ची की माँ थी वो उस बच्ची के पास खड़ी थी और स्माइल कर रही थी। फिर उस बच्ची को सुनाई दिया and I heard the baby crow and cry, जो कौवे का बच्चा है वो रो रही है। And I thought to myself how nice it is, और फिर वो बच्ची सोची कि कितना सुंदर है ये, for me to live in a world like this, कि मैं इस दुनिया में जी रही हूँ जहाँ पर वेयर थिंग्स कैन हैपन, जहाँ पर हर चीज़ हो रहा है, एंड क्लॉक कैन स्ट्राइक, यहाँ पे घड़ी की टिक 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 भी हो रही है, and none of the people are made alike, और यहाँ पर हर कोई अलग है, यहाँ पर कोई एक जैसा नहीं है। सो, ये बच्ची को ये जो, जो सपना देखी थी तो वो पसंद नहीं आया, और ये बच्ची को इस जहाँ पे अभी रह रही है ये यहाँ पे रहना पसंद है क्योंकि यहाँ पे हर कोई अलग है, एक जैसा कोई नहीं है। So this was the poem. I hope आपको समझ आ गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, और अगर आपको पोएम पसंद आई है तो आप मुझे ये भी बताएं। और अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको फ्यूचर में भी इसी तरीके के वीडियोस मिल सके और आपकी हेल्प हो सके। Thank you so much.